Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Join Indian Navy की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, जो कि friends sailor A A and S S R post के लिए इनवाइट की गई है। इसका ऑनलाइन फॉर्म आप मोबाइल से कैसे फिल कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है या फिर ये वैकेंसी है, इससे रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम के लिंक पर। वहाँ पर जाकर आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और कैसे अप्लाई करना है मोबाइल से, उसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर जो अप्लाई का प्रोसेस होता है ये बहुत सिंपल प्रोसेस है। इसमें सबसे पहले आपको रजिस्टर करना होता है और उसके बाद आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप पहले से रजिस्टर हैं तो आप डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हैं, रजिस्टर नहीं है तो आप रजिस्टर टैब पर क्लिक कर देंगे। रजिस्ट्रेशन में फ्रेंड्स आपको या तो वर्चुअल आईडी के थ्रू या फिर आप विदाउट आधार भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आधार कार्ड नंबर आप बाद में भी देना चाहें तो आप दे सकते हैं, कोई दिक्कत आपको वहां पर नहीं होगी। अगर आपके पास आधार वर्चुअल आईडी है तो अच्छी बात है, नहीं है तो आप आधार कार्ड की वेबसाइट पर जाकर अपने आधार कार्ड को जब डाउनलोड करेंगे आपको वर्चुअल आईडी का ऑप्शन मिलता है, उससे आप अपना वर्चुअल आईडी पता लगा सकते हैं। इसके बाद उस रजिस्टर मोबाइल नंबर आपको देना है जो आधार कार्ड से लिंक है, ओटीपी को वेरीफाई करना है और उसके बाद आप सेंड ओटीपी करेंगे और उसके बाद आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अगर मान लीजिए आपके पास यहाँ पर ये नहीं है, आप विदाउट आधार देना चाहें तो कोई भी एक फोटो आईडी प्रूफ आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स उसका यहाँ पर जो आपको आईडी नंबर है वो आपको देना होगा। इसके बाद इस कैप्चा कोड को फिल करके आप सेव कर सकते हैं। कैप्चा कोड फिल करने से पहले आप कैप्चा कोड को रिफ्रेश जरूर करें, उसके बाद ही यहाँ से इसको फिल करके सेव करें, क्योंकि यहाँ पर कैप्चा कोड का एरर आता है बार बार में, इसलिए आपको हर बार कैप्चा कोड को रिफ्रेश करना है और उसके बाद सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आप लॉगिन हो जाएंगे यहाँ पर इसके रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर, और यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको यहाँ मिलता है फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम। तो आपका जो भी नाम है आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं और आपका जो नाम है वो पूरा आपका यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको एंटर करना है, तो आपका जो भी active and valid mobile number है वो आप फिल करेंगे। और ध्यान रखिएगा मोबाइल पर एक ओटीपी आती है, इसलिए मोबाइल नंबर आपका एक्टिव एंड वैलिड होना चाहिए। इसके बाद आपका फादर या फिर मदर नेम या फिर गार्जियन नेम आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। आपका डीओबी क्या है, डेट ऑफ बर्थ, तो आपको इस कैलेंडर पर क्लिक करना है और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो आपका जो डेट ऑफ बर्थ है इसमें डेट, मंथ एंड ईयर, तो आपको डेट देनी है। इसके बाद आपको यहाँ पर मंथ देना है और उसके बाद आप यहाँ पर ईयर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेशनलिटी ऑप्शन है, नेशनलिटी सेलेक्ट कर लीजिए। आपका डोमिसाइल आपको सेलेक्ट करना है यहाँ पर, तो अपना डोमिसाइल आप सेलेक्ट कर सकते हैं।
इसके बाद यहाँ पर है जेंडर, तो आपका जेंडर सेलेक्ट कीजिए, मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कीजिए। कोई भी आइडेंटिफिकेशन मार्क मतलब चेहरे, हाथ, पैर पर कोई भी कट का निशान है, कोई मोल है, बर्न का निशान है, आप दे सकते हैं। नहीं है तो आप यहाँ पर नो मार्क की एंट्री भी कर सकते हैं। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद है एजुकेशनल डिटेल्स, तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपकी जो भी क्वालिफिकेशन है वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आप यहाँ पर जो है फिल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसकी डिटेल्स आप फिल करें। आप क्योंकि रजिस्ट्रेशन इसमें एक बार होता है, आप चाहें तो अपनी क्वालिफिकेशन को एडिट कर सकते हैं जब भी आप एडिट करना चाहें बाद में, अगर ये वैकेंसी कंप्लीट हो जाती है। अगर अभी आपके पास यहाँ पर जो पोस्ट में मांगी गई है वो आपको फिल करना है तो कम से कम आप उतनी तो फिल यहाँ पर करेंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी क्वालिफिकेशन है tenth, twelfth, ninth, B tech, BE, आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग क्वालिफिकेशन सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपके पास पीसीएम है या पीएमबी है, तो इस वैकेंसी के लिए फिजिक्स एंड मैथ और यहाँ पर आपसे मैंडेटरी है। इसके अलावा आपके पास यहाँ पर जो सब्जेक्ट्स हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। एडिशनल कोई क्वालिफिकेशन है आप दे सकते हैं, नहीं है तो ब्लैंक छोड़िए। अकाउंट डिटेल पर जाइए। इसके बाद यहाँ पर आपको आपकी मेल आईडी और पासवर्ड देना होगा। पासवर्ड कैसा आपको देना है, तो पासवर्ड के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर गाइडलाइन दी गई है कि पासवर्ड कम से कम 6 से 20 कैरेक्टर का होना चाहिए। पासवर्ड में आपके यहाँ पर लोअर केस, अपर केस और इसके अलावा जैसे हमने यहाँ पर स्मॉल लेटर ले लिया, इसके अलावा हमने यहाँ पर एक कैपिटल लेटर ले लिया। इसके बाद आप यहाँ पर कोई भी स्पेशल कैरेक्टर यूज़ कर सकते हैं और नंबर्स की आप एंट्री कर सकते हैं। तो आपको कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर, आपके यहाँ पर स्पेशल कैरेक्टर, नंबर्स आपको यूज़ करने हैं। पासवर्ड में पासवर्ड आपको कंफर्म करना है। इस कैप्चा कोड को रिफ्रेश करके कैप्चा कोड लिखना है, एग्री करना है और उसके बाद यहाँ से डाटा को सेव करना है। सेव करने के बाद फ्रेंड्स आपके जो रजिस्टर मेल आईडी है जो भी आपने फिल की है उस पर एक ओटीपी जाएगी, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी, मतलब एक लिंक जाएगा वो आपको वेरीफाई करना होगा। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। उसके बाद ही फ्रेंड्स आपका जो अकाउंट है वो कंप्लीटली बनेगा। तो फ्रेंड्स जैसा मैंने यहाँ पर कहा कि देखिए आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुल यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। बस आपको यहाँ पर जो मेल आईडी पर जो लिंक गया है उसको वेरीफाई करना ज़रूरी है और जो ओटीपी आई है वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। और ये यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ओटीपी आपको मिल जाती है, ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी और ओटीपी वेरीफाई करने के बाद ही फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए जो सेव का ऑप्शन है उससे आप अपनी डाटा को सेव कर लेंगे और उसके बाद आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन आपको मिल जाता है। लॉगिन करने के लिए आपको फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले स्टेट सेलेक्ट करना है, आपकी मेल आईडी देनी है, पासवर्ड देना है और उसके बाद आप इसमें लॉगिन कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने अकाउंट पर या फिर डैशबोर्ड में लॉगिन हो जाएंगे और लॉगिन होने के बाद यहाँ पर देखिए आपको क्वालिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी फिल करनी है। जैसे आपका ट्वेल्थ का यहाँ पर जो सर्टिफिकेट है, मार्कशीट है, वो आप अपलोड करेंगे पीडीएफ फॉर्मेट में। चूज फाइल पर आपको क्लिक करना है, जहां पर भी आपकी फाइल सेव है आप उसे इंपोर्ट कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स नीचे मिलता है आपको डिटेल्स, जिसमें आपको सबसे पहले मार्क सिस्टम, यहाँ पर अगर आपका है तो मार्क सिस्टम दीजिए, सीजीपी सिस्टम है तो यहाँ पर देखिए सीजीपी में आपको यहाँ पर कन्वर्जन का फॉर्मूला अपलोड करना होगा। तो कि आपकी यूनिवर्सिटी, कॉलेज, बोर्ड या स्कूल द्वारा जो फॉर्मूला है वो आप ले सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है। बाकी मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट पर हो सकता है आप देखिए उस पर आपको फॉर्मूला मिल जाएगा, नहीं तो अपने स्कूल, इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी या बोर्ड में आप संपर्क कर सकते हैं, वो आपको फॉर्मूला प्रोवाइड कर देंगे। उसके बाद आप उसे अपलोड यहाँ पर कर सकते हैं। मार्क सिस्टम है तो आपको यहाँ पर आपके जो जो नंबर्स हैं मार्कशीट पर वो आपको देने होंगे। यहाँ पर देना है सबसे पहले आपको टोटल मार्क्स और यहाँ पर आपको देना है मार्क्स ऑब्टेन। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो जो नंबर्स आपके यहाँ आए हैं, जिस जिस सब्जेक्ट्स में आए हैं, वो आपको यहाँ पर एंटर करना ज़रूरी होगा। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आप आएंगे, यहाँ पर फ्रेंड्स कोई भी ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर आप ऐड करना चाहें परसेंटेज में कर सकते हैं। आपका सीरियल नंबर ऑफ मार्कशीट या फिर आपका रोल नंबर भी आप दे सकते हैं। किस स्टेट में आपका जो ये एग्जाम है वो कंडक्ट कराया है वो आपको यहाँ पर देना है। इसके बाद है बोर्ड या यूनिवर्सिटी, तो आपको लिस्ट मिल जाएगी, आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका बोर्ड है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो सारे बोर्ड के जो नाम है वो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। अब आपको टेंथ की ड्रिल देनी है, सेम मार्क्स सिस्टम है, मार्क्स सीजीपीए है सीजीपीए, सीजीपीए में सेम आपको कन्वर्जन का फॉर्मूला देना है। मार्क्स सिस्टम में आपको टोटल मार्क्स, ऑब्टेन मार्क्स देने हैं। सीरियल नंबर ऑफ मार्कशीट आप यहाँ पर देंगे। इसके बाद स्टेट कंडक्टेड एग्जाम, इसके बाद बोर्ड का नाम, टेन की मार्कशीट एंड पासिंग सर्टिफिकेट। अगर मार्कशीट और सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट नहीं है तो आप दोनों में मार्कशीट भी अपलोड कर सकते हैं। नीचे आपको ये सिक्योरिटी कोड दिया गया है, इसको आप रिफ्रेश करेंगे और उसके बाद ही यहाँ से डाटा को सेव करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर डेट ही जो आपकी डाटा है वो कंप्लीटली सबमिट हो जाएगी। और इसके बाद यहाँ पर है आपका एजुकेशन प्रोफाइल के बाद यहाँ पर है आपका कम्युनिकेशन डिटेल्स। अब यहाँ पर आपका जो भी एड्रेस है वो आप यहाँ पर आपका एड्रेस में आपका स्ट्रीट नेम, आपका जो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट है, स्टेट है, पिन कोड है, आपका जो भी एड्रेस है वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर फिल कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे है आपका फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर का ऑप्शन और यहाँ पर है रेजिडेंस प्रूफ, मतलब आपका यहाँ पर जो बोनाफाइड सर्टिफिकेट होता है, मूल निवास प्रमाण पत्र, आप पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हैं। सेम चूज फाइल पर आप क्लिक करेंगे, जहां पर भी आपकी फाइल सेव है आप उसे यहाँ पर इंपोर्ट करके अपलोड कर देंगे। इसके लिए फ्रेंड्स आपको इस कैप्चा कोड को रिफ्रेश करना है और उसके बाद ही आप यहाँ से डाटा को सेव करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपकी जो डिटेल्स हैं वो आपकी वेरीफाई हो जाएंगी, कंप्लीट हो जाएंगी। और एक बार डिटेल्स वेरीफाई एंड कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पर देखिए करंट अपॉर्चुनिटी का ऑप्शन मिलता है, आप अप्लाई करने के लिए इस लिंक पर क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स करंट अपॉर्चुनिटी पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सेलर वाले ऑप्शन में आपको वैकेंसीज मिल जाएंगी, sailor A A and sailor S S R zero आठ स्लैश टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, जिसके लिए आप छब्बीस अप्रैल से पाँच मई तक आवेदन कर सकते हैं। व्यू डिटेल पे जाकर फ्रेंड्स आप इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस को चेक कर सकते हैं। इसके बाद नीचे देखिए आपको जो एक टिक का निशान है ये आपके अप्लाई का निशान है, आपको इस पर क्लिक करना है अप्लाई करने के लिए।
अब यहाँ पर फ्रेंड्स इंस्ट्रक्शंस हैं, इंस्ट्रक्शंस को आप रीड कर सकते हैं और रीड करने के बाद आपको सबसे लास्ट में आना है और अप्लाई नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है ये ओपन हो जाएगा और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको सबसे पहले देखिए जो फुल नेम है वो आपको यहाँ फिल करना है, बाकी की जानकारी आपकी ऑटोमेटिक फिलअप होगी। आपको इसे डिक्लेयर करना है और सेवन नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट है आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेक्शन। तो यहाँ पर देखिए जो आपकी परसेंटेज है वो आप कौन-कौन सी सब्जेक्ट्स को कंबाइन कर कर लेना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर टिक करना है उन सभी सब्जेक्ट्स के लिए आपकी परसेंटेज यहाँ पर आ जाएगी। इसके बाद बाकी की डिटेल्स आपकी ऑटोमेटिक फिलअप है, आपको डायरेक्टली सेवन नेक्स्ट करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है अब आपका मिलिट्री रिकॉर्ड। अगर इनमें से कोई भी ऑप्शन आपका एप्लीकेबल है आप उस पर यस कर सकते हैं, नहीं है तो आप इस पर नो रहने देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपका एड्रेस का है, तो यहाँ पर देखिए जो भी आपका एड्रेस है उसे आप चेक कर लेंगे, सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद ऑप्शन आएगा मिसलेनियस का, जैसे आपको इस एंट्री के बारे में कहाँ से पता लगा तो आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको किसने मोटिवेट किया आपको नेवी में जाने के लिए, आप उसे सेलेक्ट करेंगे। स्विमिंग आती है तो यस कीजिए, नहीं आती है तो नो कीजिए, सेव एंड नेक्स्ट कीजिए। इसके बाद यहाँ पर है फ्रेंड्स आपका अपलोड डॉक्यूमेंट्स। तो देखिए आप डॉक्यूमेंट्स पहले ही अपलोड कर चुके हैं, फिर भी कोई डॉक्यूमेंट आप ऐड करना चाहें तो आप ऐड मोर पर क्लिक करके उसे अपलोड कर देंगे। इसके बाद आप सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको मिलेगा आपका प्रायोरिटी, मतलब आप प्रेफरेंस किसको देना चाहते हैं। अगर आप ए के लिए प्रेफरेंस देना चाहें तो यस कर सकते हैं, और इसके बाद अगर आप ए सबमरीन स्पेशलाइजेशन को कंसीडर करना चाहते हैं तो यस कीजिए, नहीं चाहते हैं तो आप नो भी कर सकते हैं। कंसीडर करना चाहते हैं एसएसआर को तो आप इसको भी यस कर सकते हैं, मतलब मल्टीपल आप प्रेफरेंस यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप इसे सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद आपके सामने ओपन होगा यहाँ पर friends preview section. Preview section के एक एक स्टेप को, जो भी आपके सामने स्टेप है इनको आप रीड करें, ध्यान से चेक करें, कोई भी गलती किसी भी स्टेप में ना हो। इसके बाद आप सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद आप कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे, ये चीज़ आपको क्लियर मेंशन की गई है। इसके बाद आप यस पर क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म यहाँ पर सबमिट हो जाएगा और यहाँ से आप डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके एप्लीकेशन फॉर्म को आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वैकेंसी है इसका फॉर्म आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आप चाहें तो एप्लीकेशन स्टेटस में जाकर अपने स्टेटस को भी चेक कर सकते हैं और आपको यहाँ पर व्यू का ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स यही इसकी अप्लाई प्रोसेस है, मोबाइल से आप कैसे फिल कर सकते हैं ये मैंने आपको पूरी प्रोसेस बता दी है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है, आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको मिल सके तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.